हेलो व्यूअर्स, जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि आज का हमारा विषय परंपरा आधारित सांझी के ऊपर होने वाला है। इसमें हम जानेंगे कि सांझी कहते किसे हैं, क्या होती है, कैसी होती है और इसके लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है इसको बनाने के लिए। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सांझी बनाना। हमारे राज्य की परंपरा के अनुसार गांव व घर में सुख, शांति, समृद्धि तथा सुयोग्य वर प्राप्ति के लिए कनागत के बाद, कनागत हमारे होते हैं जिन्हें हम श्राद्ध बोलते हैं, नवरात्रों में कुंवारी कन्या और औरतें मिलकर सांझी बनाती हैं। देवी सांझी को देवी दुर्गा का रूप भी मानते हैं और नौ दिन तक भजन कीर्तन के द्वारा सांझी की पूजा की जाती है। दसवें दिन दशहरा सांझी को मटकी में डालकर सांझी के गीत गाते हुए तालाब में विसर्जित करती हैं। ऐसी मान्यता है कि यदि सांझी तालाब के पार चली जाए तो गांव व परिवार के लिए अशुभ संकेत होता है, इसलिए लड़कियों के भाई इसे विसर्जित करने के कुछ देर बाद लाठी या डंडों से तोड़ देते हैं ताकि यह तालाब को पार न कर पाए। तो आइए अब सांझी बनाना शुरू करते हैं कि इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी और इसकी प्रक्रिया क्या होती है। तो पहले हम आवश्यक सामग्री देख लेते हैं। इसके लिए हमें ज़रूरत होगी चिकनी मिट्टी, गोबर, सफ़ेदी, ओढ़नी, रंग और लकड़ी का बोर्ड, जो हमारा तीन फुट तीन बाई तीन का यानी कि तीन तीन फुट का होगा, लंबाई में भी और चौड़ाई में भी। तो अब इसे बनाने की प्रक्रिया देख लेते हैं कि कैसे कैसे इसको बनाना है। चिकनी मिट्टी लें। सबसे पहले आप क्या करना है, चिकनी मिट्टी को लेना है और उसे आटे की तरह अच्छी तरह से गूंथ लेना है, मथ लेना है ताकि उसमें थोड़ी लचक आ जाए। अब फिर आपको क्या करना है, मिट्टी से सांझी व उसके भाई के मुंह, हाथ, पैर, आभूषण, पोटली और सितारे बनाने हैं। ठीक है। उसके बाद हमें तीन से चार दिन के लिए इसे सूखने के लिए रख देना है और जब हमारी ये चीज़ें सारी सूख जाएंगी उसके बाद हमें इसे, जो हमारी सफ़ेदी होती है, सफ़ेद रंग की जो हम घरों में भी इस्तेमाल करते हैं, उससे इनको रंग लेना है।
इन्हें भिन्न भिन्न रंगों में सजाएं। अगर आपको ये अलग-अलग रंगों में चाहिए तो आप इसमें अलग-अलग कलर भी कर सकते हैं। बोर्ड पर चिकनी मिट्टी और गोबर के पतले घोल का लेप लगाएं और सूखने दें। उसके बाद आपको क्या करना है, बोर्ड पर गोबर से सांझी और उसके भाई के स्ट्रक्चर को बनाना है और उनके बनाए हुए मुंह, हाथ, पैर, आभूषण, पोटली और सितारे आदि को यथास्थान पर लगाकर उसको क्या करना है, गोबर की सहायता से चिपका देना है, जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, बोर्ड के ऊपर एक और सूरज और दूसरी ओर चांद और सितारे चिपकाने हैं। फिर सांझी के भाई के सिर पर जो हमने पोटली बनाई थी उसको रंग करके रख देना है, यानी कि लगा देना है। तो देखिए कितना आसान है ना सांझी बनाना। तो हमारी सांझी बनकर तैयार हो गई। तो अगर व्यूअर्स आपको हमारी ये सांझी का ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप कहेंगे कि सांझी बनाने की आप पूरी प्रक्रिया बनाकर दिखाएं तो मैं आपको ज़रूर बनाकर दिखाऊंगी। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।